नमस्कार HDF News में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आरके रोशन खबरों का सफ़र सूर करने से पहले आई एक नजट डालते हैं आज के हेड्लाइस पे सीम गितीत ने बुलाई क्यापनेट की मिटेंग विधान परिशत में राजिपाल पोटे की बारस सीपों को भरने का पास होगा प्रस्ताव आसमान से मौत की बारिस मोतिहार में ठंका गिरने से चार की मौत राजत तोने के बाद जेडी में सुरू किया आप्रेशन कांग्रेस आदा दरजन विधाय के बंड़ाधार करने को तयार दों को लाइन पर लाने की कोशी पट्टा में बाइकर्स गैंग में की सरापाटी नसे में चूर होकर की तावर को रुपारिंग तेरा आरेस्ट अब खबरें वित्तार से भुकमती मितीस ने आज कैबनेट की बैठक बुलाई है अमुमन बिहार कैबनेट की बैठक साम में आयोजित की जाती थी लेकिन इस बार सुवा में कैबनेट बैठक बुलाई गई है सियम नितीस कुमार की अध्यक्स्ता में आज एक गारब तीस वजे कैबनेट की बैठक संबाद में आयोजित की गई है चर्चा है कि आज की कैबनेट बैठक में विधान परिसद में राजिपाल कोटे से खाली हुई बारस सीटों पर नए उमिद्वार को भरने का प्रताब रखा जाएगा राजिपाल कोटे से विधान परिसद के लिए बीजेपी और जेडियू में कई दौरे की बात्चीत हो चुकी है इसके साथ में मंतिल मंडल की बैठक में कई अनवुद्दों पर भी मुहर लगेगी बड़ी खबर मोतिहारी से है जहां आसमान से आफ़तवर्शी है ठंका गिरने से चार लोगों की मौत हो गई है जिने की चार अलग अलग जगों में चार लोगों की मौत हुई है वहीं चार लोगों की घायर होने की भी सूचना मिल गई है आदापुर में ठंका गिरने से एक पताही के पर्तौनी खपूर में एक मैला की मौत हुई है खबर के मुताबिक बंजरिया में भी आकासिय बिजनी गिरने से एक इवक्ती मौत हुई है बनकटवा के ओदर कट गाउं में आकासिय बिजनी से गौरी संगर की मौत हुई है ख़वर नवादा से सहर में भीसन जाम को देखती हुए प्रसासन में एक वार फिर अतिकर्मकारियों के खिलाप चलाया अभियाँ आज सब्जी मार्कित पुरानी वाजार से कलाली रोड में जैसी भी से दुकान के आगे अतिकर्मन कर बनाये गये सेड को हटाये गया आज जैसे ही पुरानी वाजार में दुकाने सजनी सुरी हुई वैसे ही सदर इसड्यों एसपी अभियान पुलिस बल और बुल्डोजर लेकर पहुचे पुलिस की मौजूदगी में दुकानों के आगे किये गये अतिकर्मन पर प्रसासन का बुल्डोजर चला वही प्रसासन की ओड़ी सक्त चेताबनी दी गई है कि अगर फिर से अतिकर्मन प्या गया तो कानूनी कारवाई होगी बिहार बिधासनवा चुनाव से पहले बिहार की सियासत में जोर तोर की राजिनती खेल चालु हो चुका है राजत की विधान परिशत की पांच सदसों को अपने खेमे में लाने के बाद अब जडियू के निशाने पर कांग्रिस आ गई है विधान सभा चुराओं के पहले सियासी खेल चाद हो गया है जीत पक्की करने के लिए पार्टियां हर दाओं खेलने के लिए तयार है बताया जा रहा है कि कांग्रिस की पांच विधाय लगतार जेडियू के संपर्ट में है जब की दो को मनाया जा रहा है अंदर खाने से जो जानगारी आ रहे है उसके मुतार्म जेडियू ने आप्रेशन कांग्रिस का जिम्मा जेडियू के एक मंतरी को दिया है बताया जाता है कि जिस मंत्री को यह जिम्मात दिया है उनका कांग्रिस से पुराना संपर्थ रहा है राजनुतिक हलकों में चर्चा यह भी है कि कांग्रेस के पांच में तीन भी धाय जेडियू वाले मंत्री के पुराने दोस्त हैं जबकी दोपुर में जेडियू के ही खेमे में थे लड़ खड़ा रहे थे कदम कर्ज में आ गए थे हम च्छा रहे थे गम के बादल कभी हारे कहों थे हम फिर सोना गोल्ड ने किया चमत्तार किस मुर्गी दाने से खुब बढ़ा व्यापार अब नहीं है मुश्क जीना हुआ आसान बढ़ रही है सम्रिधी और बढ़ा मान सम्मान और बढ़ा मान सम्मान सोना गोल्ड मुर्गी दाना जो प्रोटीन, कैल्सियम, विटामीन, इनर्जी से भरपूर यह स्टीम पद्दती से तयार किया जाता है इस मुर्गी दाने को खिलाने से चुजों में तेजी से व्रिधी होती है और बिमारियों से लड़ने के ख्षमता का विकास होता है आथ ही FCR भी कम होता है तो आज ही अपनाएं सोना गोल्ड मुर्गी दाना सोना गोल्ड मुर्गी दाना का है वादा कम रहे FCR, मीट और अंडे दे ज्यादा ब्रेक के बाद आपका स्वागत है राजधानी पट्ना में बाइकर्स गैंग ने जम कर दारू पाटी की कदमकुआ के नाया तोला बारीपत में बुद्धवार की राब बाइकर्स गैंग के एक मिंबर ने अपने बड़े पर दारू पाटी का इंतजाम किया पार्टी में सामिल कई के पास पिश्टल था और नसे में धूत होते ही ये लोग तावरत तोर फारिंग करने लगे फारिंग की आवाज से महली के लोग ने इसकी सूचना पुलिस को दी पुलिस को यह सूचना दी गए कि दो गुटों के बीच फारिंग हो रही है लेकिन पुलिस जैसे ही अपार्टनिक के छट पर पहुंची वहाँ माजरा कुछ और था पुलिस ने बताया कि छट पर बाइकर्स गैंके परमुक अंकित सिनह और उसे सेरा सिंग के बर्दे पार्टी सेलिब्रेट हो रहा था पुलिस का कहना है कि इस मामले में 12 लोगों को गिरतार किया गया है इसके साथ ही मौके से सराग की बोतले, चार पिस्टल और बाइक ब्रामर किया गया पटना सीटी के आलमगंज थाना च्छेतर के नीम की भटी इस्तित वाट नंबर 57 में पीने की पानी की समस्या से जुझ रहे लोगों का गुस्वा फूर परा जिससे आक्रोसित लोगों ने नई सरक इस्तित वेलवी गुम्टी के पास रोड जाम कर दिया और जंकर हंगावा दिया वहीं आग जनिकर रोड जाम करके छोटी बड़ी गारियों की नंबी कतारे लग गए जहां आक्रोसित लोगों का कहना था कि पिछले 6 महिने से गंदा पानी पीने की समस्या चलिया रही है जिसकी सिकायत अस्तानिय पासर और पतना मेर को भी लिखित सूचना दी गए थी पर किसी के तरब से समस्या का समधान नहीं किया गया वहीं नई सरक इलाके में चल रहे नमामी गंगे के परियोजना के तहट सरक खुलाई के दौरान सप्लाई पानी का पाई फट जाने से घरों में गंदा पानी आने लगा और नमामी गंगे परियोजना का कार्ज खत्म होते ही घरों में पानी आना बंध हो गया जिससे पानी पीने की समस्या को लेकर आक्रोसित लोगों का गुच्सा खूट पड़ा और रोर जाम आग जनी कर हुंगा में करने लगे जो जहां तक लगता है कि नमामी गंगे का जो प्रोजेक्ट चल दा है उसके कारण पीने का सप्लाइए वाला पाइप फट गया है जिसके कारण सनीम की भट्टी में पानी नहीं जा पा रही है मुझपर्पुर्पुलिस को मिली बड़ी काम म्यावी लेवी के वसूले में पहुचे तीम नकसली को हत्यार और नकसली परचा के साथ मौके से गिरफ्टार किया वर्यपुलिस अधिक्चक जैकांत ने बताया कि गुप्त सूचना मिली की नकसली संगठन के दस सदस किसी बरी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे है उप्त सूचना की अधार पर ASP पूर्वी और ASP अभ्यान के नित्रत में एक विसेश टीम का गठन किया गया इस टीम ने मीनापुर्थाना च्छित्र के गंगटी इलाके में छापे मारी की इस दुरान तीम नक्सली को गिरफतार किया गया जबकि स्ताथ नक्सली मौके से भाग खरे हुए साथी बताया यह नक्सली तंगठन मीनापुर्थाना च्छित्र के खरार मटके बालो गित्टी बिवसाई बंसल लालस्ता से पांचलाक रूपय की लेवी की मांग पिछले पांच जुन को कि थी लेवी के बसुनी में पहुँचे तीम नक्सलियों को पुरीस में गिरफतार किया है गिरप्तार किये जाने वालों में बेलसंड थाना चेत्र के हसौर गाउं का राधोर राय और फर रगूर महिद वारा ओटी के सुगरी डी गाउं का परमोद राय एवं सिवाई पट्टी थाना चेत्र के मदैपुर गाउं का संजीब कुमार सामिल है संजीब सिवाई पट्टी थाना के गारी का चलत रश चुका है लेवी की रासी वसुले में वहां नकसलियों के साथ मद्यत्ता करता था उसके पास से लेवी के 20 हजार रुपे ब्रामत हुए है अन्द दो आरुप्तों के पास से एक एक खटा दो दो कार्टूर पाच पाइल एम नकसली परचे ब्रामत हुए बाकी फराग नकसली की ग्रफ तारी के लिए छापे माली चारी है अडिशन एस्पी टीम और स्टीएफ के टीम को इंफॉर्मेशन मिली कि कुछ नकसली मीनापूर थाना चेत्र में एकाटा होकर फिर से लेवी मांगने और किसी बड के भी जवान शामिल थे इन्होंने मौकाई वार्दाप का रेट की रेट में एक कोख्यात नकसली रागो राय जो के पूर में भी नकसल कांडू में वांचित रहा है वो और इसके दो सही योगों को गिरिफतार किया गया इनके पास से कंट्री मेट वेपन और इसके अलाव वाहन समान परामद हुआ है सोतंत्र एवं निस्पक्ष बिधान सवाच चुनाव के मद्दे नचर चुनाव आयोग ने वैसे अफसरों को हटाने का निर्टेज दिया है जो एक जिले में तीन वर्स की अब भी पूरी कर चुके है आयोग ने इसके लिए 31 अक्टूवर तक टाटप डेट निर्डारी किया है इस डाइरे में IG, DIG, DM, SSP, ASP, Commanded, ASP, ATM, ADM, DIPT collector, Joint collector, तासिलदार, Inspector, Sub-Inspector और Sergeant Major अत्र की अधिकारी सामिल होगे आयोग ने मुख सचीब और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को जारी पत्र में कहा है कि ऐसे अफसर जिनके खिलाप चुनाओ आयोग ने पिछले चुनाओ में अनुसंसा की है या उनके खिलाप कोई Penalty लगाई गई है उनकी Duty नहीं लगेगी वैसे अफसरों को भी चुनाओकार से दूर रखा जाएगा जिन पर पिछले चुनाओ में गर्वरी का अरोप है जिन अफसरों के रिटारमेंट में 6 मा सेस लगए हैं उन्हें इसके बाहर रखा जाएगा यहाँ बक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद जन्द हाजिर होंगे आप बने रहेगे हमारे साथ लड़ खड़ा रहे थे कदम कर्ज में आ गए थे हम च्छा रहे थे गम के बादल कभी हारे कहों थे हम फिर सोना गोल्ड ने किया चमतकार किस मुर्गी दाने से खुब बढ़ा व्यापार अब नहीं है मुश्किल जीना हुआ आसान बढ़ रही है सम्रिधी और बढ़ा मान सम्मान सोना गोल्ड मुर्गी दाना जो प्रोटीन, कैल्सियम, विटामीन, इनर्जी से भरपूर यह स्टीम पद्दती से तयार किया जाता है इस मुर्गी दाने को खिलाने से चुजों में तेजी से व्रिधी होती है और बिमारियों से लड़ने के ख्षमता का विकास होता है आथ ही FCR भी कम होता है तो आज ही अपनाएं सोना गोल्ड मुर्गी दाना सोना गोल्ड मुर्गी दाना का है वादा कम रहे FCR, मीट और अंडे दे ज्यादा ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते हैं आगली ख़बर की हो कुरोना को लेकर बिहार के सभी सिम मंदिरों में सराबनी मेले के आयोजन पर रोक लगानी देंगे सभी सिम मंदिर 4 अगस तक बंद रहेंगे सरधालों से अपने अपने घरों में रहकर सराबनी पुजा करने का आगरफ किया गया है राजसरकार ने 20 जून को सराबनी मिले के समन्द में कुछ सर्तों के साथ अरगा में जलारपन कर सिम मंदिर में पूजा अर्चना करने की अनुमती दी थी उसमें संसोधन किया गया है वे सिम मंदिर जहां सरावनी मिले का एयोजन होता है उनको छोड़कर अन मंदिरों में कुछ सर्तों के साथ पूजा अर्चना होगी भारत और चीन के बीच में तनाव के बार भारत ने उनसर चीनी एप पर बैन लगा दिया इन सभी एप में टिक टॉक के बैन होने से चारो और काफी हंगामा मचा हुआ है भाला कि टिक टॉक को टक्कर देने के लिए मार्केट में कुछ देसी एप भी लांच किये गया है इने में से एक चिंगारी भी है रिपूर्ट के अनुसार टिक टॉक बैन होने के बाद एक रात में एक मिलियन लोगों ने चिंगारी एप डाउनलोड कर लिया है हर घंटे करीब दस हजार लोग ये देसी एप डाउनलोड कर रहे है इस बावत खुलासा हुआ है कि एप के स्थास्थापत और मुख उत्पाद अधिकारी सुमित गोस ने डेटा सियर करते हुए किया है कि इसी के साथ चिंगारी में एक नया कृतिमांग प्रच दिया है चिंगारी के अलावा कुछ और देसी एप भी हैं जिने टिक टॉक के विकल्प में इूजर्स के लिए निकाला गया है मंत्री जीने एक बयायन के बाद जार्खन की राजनीती में बवाल मच गया सिक्षा मंत्री ने गजव का बयान दिया है खाहा है जो सरकारी स्कुल में पढ़ेगा सरकारी नौकरी उसी को मिलनी चाहिए जार्खन के सिक्षा मंत्री जगरनात महतो ने कहा है कि राज़ में सरकारी स्कुलों में पढ़ने वाले बच्चों को ही सरकारी नौकरी दी जानी चाहिए इससे सरकारी स्कुलों के परती लोगों की धारना बदलेगी तथा लोग नीजी इसकोलों को छोड़ कर सरकारी इसकोलों में अपने बच्चों का नावाम कन कराएंगे हलाकि उनके ब्यान के बार बड़े बवाल पर उन्होंने सफाई दी और इसे अपना नीजी विचार बताया फिलार इस बुलेटिन में इतना ही अगले बुलेटिन में हम फिर हाजिर होंगे कुछ और ताज़ा तरिन खबर के ताथ तब तक के लिए हमें दीजे इजाज़त आप देखते रहें स्जेप नमस्कार